रुझान अब नतीजों में तब्दील हो रहे हैं और साथ ही बहुत कुछ बदल रहा है देश की राजनीति के लिहाज से। लेकिन सबसे पहले आपको बता देते हैं कि ट्रेंड्स अभी तक क्या कह रहे हैं। हालांकि अभी आखिरी नतीजे नहीं है, ये रुझान है, लेकिन रुझान जो कुछ कह रहे हैं वो हम आपको बता देते हैं क्या कुछ अभी यहाँ पर समीकरण बनता आ रहा है। यूपी की बात करें तो BJP अभी बासठ सीटों पर ट्रेंड्स कर रही है, आगे चल रही है। कांग्रेस एक सीट पर महज सिमट गई है और अगर गठबंधन की बात करें तो तमाम फार्मूले यहां पर फेल साबित हुए हैं और महज सत्रह सीटों पर गठबंधन समेटता हुआ नजर आ रहा है। ये अभी तस्वीर है, ये अभी रुझान है, फाइनल तस्वीर अभी भी आनी बाकी है। लेकिन आज का दिन बेहद अहम है देश की सियासत के लिहाज से, जिस तरह से गठबंधन को लेकर तमाम प्रयोग किए गए और ये बात सामने आ रही थी कि यूपी से बड़ा संदेश जाएगा देश की राजनीति में, लेकिन तमाम संदेश को धत्ता बनाते हुए ब्रांड Modi ने एक बार फिर अपनी बादशाहत साबित की है। जब आज नतीजे आए, जब ईवीएम से मतगणना शुरू हुई है, बासठ सीटों पर BJP ट्रेंड कर रही है, एक सीट पर कांग्रेस अभी केवल आगे है। ये ताजा स्थिति है और आपको बार के जरिए समझाते हैं कि किस तरह से यहां पर स्थितियां बनती नजर आ रही है। BJP की सीट्स की बात कर लें तो बासठ सीटों पर ट्रेंड्स कर रही है, आगे है। कांग्रेस एक सीट पर लीड कर रही है और गठबंधन सत्रह सीटों पर यहां है। बार के जरिए हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से विजय के स्तंभ यहां पर बनते हुए नजर आ रहे हैं BJP खेमे में। भगवा ब्रिगेड ने किस तरह से आज नई कहानी लिखी। लेकिन अब इस दरअसल जब हम बात कर रहे हैं इस बड़ी जीत की, तो आखिर पीएम Modi कैसे यहां पर अपनी बादशाहत कायम करते हुए नजर आए, वो हम कारण आपको गिनाते हैं। तो Modi के आगे सारे फॉर्मूले फेल नजर आए हैं। राष्ट्रवाद का तोड़ विपक्ष पूरे चुनाव के दौरान नहीं निकाल पाया। यूपी में सोशल इंजीनियरिंग का फॉर्मूला भी गठबंधन ने जो अपनाया था वो भी फेल नजर आया। इसके साथ ही रक्षा सौदों पर भी सवाल का भी कहीं से भी चुनाव में फायदा मिलता नजर नहीं आया। जिस तरह से राफेल पर सवाल खड़े किए गए थे, Modi पर जिस तरह से पर्सनल अटैक किया, वो भी यहां कहीं ना कहीं परेशानी गठबंधन के लिए बनता नजर आया जब आज परिणाम सामने आए। इधर ममता का उग्र प्रचार भी हिट नहीं हुआ। जिस तरह से लगातार हमले कर रही थी, उनकी रैलियों पर रोक लगा रही थी, अमित शाह की रैलियों पर रोक लगा रही थी, वो भी चीजें यहां पर वर्क करती हुई नजर नहीं आई। यानी विपक्ष में जिस तरह का बिखराव था वो भी Modi की बड़ी ताकत बना जब आज परिणाम सामने आए। जीएसटी और नोटबंदी का मुद्दा लगातार यहां पर विपक्ष बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जनता में ये कार्ड नहीं चला। विपक्ष का हिंदुत्व कार्ड भी Modi के आगे बेअसर नजर आया। तो ये वो कारण है जिसके कारण जब आज यूपी की पॉलिटिक्स इस बार सबसे ज्यादा प्रयोगशाला के तौर पर इस्तेमाल की गई और वहां पर अखिलेश माया क्यों फ्लॉप हुए ये हम आपको बता रहे हैं। वहां पर वोट ट्रांसफर का इनका फॉर्मूला नहीं चल पाया। जिस तरह से अल्पसंख्यक और यादव और दलित वोट बैंक के ट्रांसफर की कवायद थी, माया की ध्रुवीकरण की कोशिश भी यहां पर नाकाम रही। जिस तरह से उन्होंने रैलियों से खुलकर मुसलमान वोट मांगे थे, दलित पिछड़ा अल्पसंख्यक का यहां पर साथ नहीं मिला। बड़ा वोट बैंक था और इनको लगता था साथ आने से वोट उनके लिए ट्रांसफर होगा, लेकिन ये वोट उनके लिए ट्रांसफर नहीं हो पाया। केंद्र सरकार की योजनाओं ने भी जनता का बड़ा मन बदला है। जिस तरह से योजनाओं का लाभ मिला, ये लाभार्थी जो है स्ट्रांग वोटर में कन्वर्ट हो गए, जिसकी वजह से गठबंधन का ये दांव नहीं चल पाया। Yogi का हिंदुत्ववादी चेहरा भी एक बड़ा इफेक्ट यहाँ पर रहा है जब परिणाम सामने आए हैं। गठबंधन हुआ लेकिन कार्यकर्ताओं में अंतर रहा, कई सीटों पर जिस तरह से भीतरघात की भी खबरें रही, वो यहाँ पर बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर बनता हुआ नजर आ रहा। मुद्दों पर जनता के सामने सही तस्वीर नहीं आ पाई। सपा ने अपना घोषणा पत्र जारी किया, बसपा ने नहीं किया, तो कहीं ना कहीं विजनरी ना होना भी यहाँ पर बड़ी परेशानी बना। मुद्दों पर जनता के सामने जब स्पष्ट तस्वीर नहीं बन पाई तो जनता भी कहीं ना कहीं भ्रमित नजर आई है। Modi पर ही केंद्रित हमले हुए, जिसकी वजह से जनता में कहीं ना कहीं ऊहापोह की स्थिति बनी और जनता का साथ गठबंधन हासिल करने में कामयाब नहीं पाए। साथ ही गठबंधन की पहल भी जिस तरह से देर से हुई, वो भी यहाँ पर बड़ा कारण बनती नजर आई। अब आपको पाई के जरिए समझाते हैं कि दरअसल सीटों का हाल किस तरह से रहा है, देश की तस्वीर बनती उभर आ रही, रुझान है, नतीजा आने बाकी है। तो BJP की बात कर लें तो तीन सौ सैंतालीस सीटों पर BJP ट्रेंड्स कर रही है। कांग्रेस की बात कर लें तो बानवे सीटों पर ट्रेंड्स कर रही है और दूसरे दलों की बात कर लें और उनके गठजोड़ की कर लें तो एक सौ नौ सीटों पर यहां पर तस्वीर बनती हुई नजर आ रही है। और आइए आपको बताते हैं कि वोट शेयर किस तरह से रहा है। अभी तक जो ट्रेंड सामने आए वो क्या कुछ कहानी बयां कर रहे हैं वोट शेयरिंग के मामले में। तो BJP के स्तंभ को देखें तो उनचास प्रतिशत वोट शेयर इस बार BJP हासिल करने में कामयाब हुई है। जब चुनाव शुरू हुए थे तब अमित शाह ने कहा था और उनकी टीम ने कहा था कि अगर यूपी से इक्यावन फीसदी वोट उनको मिल जाता है, वोट शेयरिंग मिल जाती है तो जीत की बड़ी इबारत लिखेंगे और कहानी बिल्कुल वैसी बनती नजर आ रही है। उनचास प्रतिशत यहां पर वोट शेयर हा-, हासिल किया है BJP ने और इस वजह से इतनी सीटें भी। कांग्रेस की बात कर लें तो वोट प्रतिशत यहां पर उसका छह रहा है। सपा की बात कर लें, गठबंधन के हिस्सा है ये दोनों बड़े दल, तो अट्ठारह प्रतिशत यहां पर वोट शेयरिंग सपा के पास के खाते में गई। और बसपा की बात कर लें तो बीस प्रतिशत वोट शेयरिंग रही है इन अस्सी सीटों पर। अगर बात कर लें तो ये वोट शेयरिंग का यहां पर आंकड़ा है। लेकिन वास्तव में क्या स्थिति है, लगातार किस तरह से आंकड़े बदल रहे हैं, रुझान सामने आ रहे हैं और नतीजों में कितना फर्क होगा, ये अभी भी देखने वाली बात होगी। Over to studio.